प्यारे बच्चों नमस्कार, I am Aakash Kumar and स्वागत है आपका अपनी क्लास के अंदर। आप सब जानते हैं कि हम विजिटर्स के क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं, राइट। और उसी सीरीज़ में आज हम जिस चैप्टर की बात करने वाले हैं, जिसके क्वेश्चंस करने वाले हैं, उस चैप्टर का नाम है a journey to the end of the earth, यानी कि पृथ्वी के अंतिम छोर तक की यात्रा। अंटार्कटिका के ऊपर ये चैप्टर है और जो लेखिका है वो बताती है कि वो किस तरह से अंटार्कटिका गई, यस, और क्या-क्या उसने वहाँ पे देखा, वो सारे उसके माइनर चीज़ें जो आप अपने चैप्टर में पढ़ेंगे, राइट। मैं केवल क्वेश्चंस करवाता हूँ आपको, आपको पता ही है। इस चैप्टर का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, इस चैप्टर के माध्यम से लेखिका हमें क्या सिखाना चाहती है, किस चीज़ को बताना चाहती है। तो लेखिका एक्चुअली हमें ग्लोबल वार्मिंग का जो इफेक्ट है, जो पर्यावरण प्रदूषण का और जो वैश्विक ताप जो बढ़ता जा रहा है उसका जो परिणाम है, उसके बारे में थोड़ा सा इशारा करती है। तो इस क्वेश्चन, इस चैप्टर में से इसकी कहानी आप ज़रूर पढ़िएगा। मैं केवल इसमें से दो क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेके आया हूं और जिसमें से पहला क्वेश्चन जो है वो कई बार माध्यमिक शिक्षा बोर्ड्स में पूछा गया है और जो पहला जो क्वेश्चन आपके सामने है वही इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन एक बार साथ में और है जो भी आप थोड़ा सा देखेंगे, लाइक मैं पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए ले रहा हूं। तो हमारा चैप्टर कौन सा है? चैप्टर हमारा है कौन सा? Journey to the end of the earth, ठीक है, आपने पढ़ा होगा। इस क्वेश्चन को मैं आपको तीन पॉइंट में डिवाइड करके मैं लेके आया हूं, जिसके आप इस क्वेश्चन को अच्छी तरह समझ पाएं। क्वेश्चन क्या है, ध्यान समझना, यही क्वेश्चन है इस चैप्टर में से अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछेगा तो वो यही क्वेश्चन है जिसको यूजुअली पूछा जाता है, ठीक है। तो आपके लिए पढ़ रहा हूं मैं। क्वेश्चन ये है कि sir Antarctica is the place to understand the earth's present, past and future, explain. कि लेखिका क्यों कहती है कि जो अंटार्कटिका है वो पृथ्वी के वर्तमान, पृथ्वी के भूतकाल और पृथ्वी के भविष्य को समझने का एक क्या है, सबसे बढ़िया जगह है। ऐसा क्या है अंटार्कटिका में कि आपकी जो लेखिका है वो क्या कहती है और कि सर अंटार्कटिका क्या है, बेस्ट प्लेस है, क्यों, इसको एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करिए। तो इसको हम करते हैं। Antarctica is the place to understand earth's present, past and future, ठीक है। कमेंट हमने ऐसे कैसे लिए प्रश्न की, जो अंटार्कटिका है पृथ्वी के वर्तमान, पृथ्वी के पास्ट और पृथ्वी के फ्यूचर को समझने का एक आदर्श स्थल है। It can be understand in the following words, इसको निम्न शब्दों में समझा जा सकता है, ठीक है, राइट। और आराम से चल जाएगा। देखो मैं कोशिश करूंगा कि कोई भी नया शब्द आपके पास में नहीं आए, कोई मुश्किल शब्द नहीं आए, आसान शब्दों में अपना उत्तर तैयार हो जाए। तो देखिए पहला क्या है, हाउ अंटार्कटिका। अब देखो इसने क्या पूछा है, तीन बातें पूछी है कि प्रेजेंट को कैसे इफेक्ट करता है, पास्ट को कैसे इफेक्ट करता है और फ्यूचर को कैसे हमको ये इफेक्ट करता है। इसलिए इसके उत्तर को हमने तीन बिंदुओं में डिवाइड कर लिया। पहला क्या है, how Antarctica helps us understand past of the earth, कि अंटार्कटिका किस तरह से अर्थ के पास्ट को समझने में हमारी सहायता करता है। तो देखिए कैसे करता है ध्यानपूर्वक समझना। It is the only place, ये वो इकलौता स्थल है। ओनली का मतलब क्या हो गया? इकलौता, अकेला वो स्थल है पूरी पृथ्वी पे, which has been untouched, जो अनछुआ रहा है। I think कोई वर्ड मुश्किल वर्ड नहीं, अनटच्ड का मतलब अनछुआ रहा है, बाय मैन, मनुष्य से, क्योंकि मनुष्य ने लगभग लगभग पृथ्वी के सब हिस्से को टच किया है। जंगल है चाहे और दूसरे स्थल है, सब मनुष्य के का हस्तक्षेप वहाँ तक, और जहाँ जहाँ तक मनुष्य का हस्तक्षेप हुआ है वहाँ विकास तो हुआ है, लेकिन सर विकास से ज़्यादा विनाश भी हुआ है। मनुष्य का विकास हो गया होगा, उसको भौतिक सुविधाएं बना ली, उसने रोड्स बना लिए होंगे, उसने अटरम सटरम बहुत सारी चीज़ें बना ली होगी, लेकिन पर्यावरण का तो उसने सत्यानाश किया है। अंटार्कटिका वो जगह है जो अभी तक मनुष्य के लिए क्या है, अनटच्ड है। मनुष्य वहाँ पर अपना जो विकास जिसको आप कहेगा वो वहाँ तक नहीं पहुँचा है, राइट। खैर उसको मैं विकास नहीं कहूँगा, प्रकृति के साथ में खिलवाड़ करके आप विकास कर भी लेते हो तो आप विनाश की तरफ भी तो जा रहे हो, ठीक है। खैर अपने अपनी वो है। देयरफॉर इसीलिए it is still as it was million millions years ago. Millions इस ऐसा हटा देना, इसमें से मिस्टेक हो गया, इसलिए ये आज भी वैसा ही है। It is still, still का मतलब अभी भी ऐसा ही है, as it was million year, million years ago. जैसे कि मिलियन, मिलियंस, एक मिनट इसको रहने देते हैं, ऑफ को यहाँ ऑफ लगा दो, मिलियंस ऑफ ईयर्स। अब ठीक है कि ये आज से पहले जब मिलियंस ईयर्स अगो यानी हजार लाखों साल पहले जैसा था, आज भी अंटार्कटिका वैसा ही है। It is still as it was millions years ago. आसानी से लाइन है। It has fossils. अब ये fossils and carbon record, records, इन दोनों को आपको ऐसे याद करना है। फॉसिल्स का मतलब जीवाश्म होता है, है ना। आपने विज्ञान में पढ़ा होगा दसवीं क्लास के अंदर जीवाश्म क्या होते हैं। तो आज भी इसके अंदर वो जीवाश्म दबे हुए हजारों लाखों साल पहले जो जीव जंतु यहाँ हुआ करते थे। कहा जाता है कि टेन अभी 90% स्पीसीज इस पृथ्वी से नष्ट हो चुकी है। 90% स्पीसीज एनिमल्स और क्रीचर्स की, यानी पृथ्वी पर रहने वाले 90% प्राणी खत्म हो चुके हैं, विलुप्त हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट कर गए हैं। और जो कुछ आज हम देख रहे हैं केवल 10% ही है। सोचिए आप, तो वो जो 90% थे, अब जब वो खुदाई होती है या जो चट्टानें मिलती है उसमें जीवाश्म मिलते हैं, तब हम स्टडी करते हैं उसकी, राइट। तो आज भी ऊपर बर्फ जमी हुई, लेकिन नीचे क्या है, वो जीवाश्म, जीवाश्म आज भी है। तो it has fossils and carbon records but that are around, वो जो कार्बन रिकॉर्ड्स जो हैं अराउंड कितने हैं वो half million old, half million years old लगा देना यहाँ पे। स्पेलिंग थोड़ी सी आज मिस्टेक हो गया पर टाइपिंग में ना, चलो कोई नहीं, हाफ मिलियन ईयर्स ओल्ड।
कि वो क्या है, लगभग हाफ मिलियन, पाँच लाख, पाँच लाख ही होंगे, एक मिलियन में दस होते हैं तो हाफ, पाँच लाख पुराने फॉसिल्स आज और वो कार्बन रिकॉर्ड्स हमको मिल जाते हैं। अब ये जो मैंने बात कही इसी से जाहिर हो जाता है कि we can understand the past of the earth by these fossils. और इन फॉसिल्स के माध्यम से, इन फॉसिल, फॉसिल्स के तरीके से हम पृथ्वी के भूतकाल को समझ सकते हैं। तो आपका पहला पॉइंट क्लियर हुआ। I think इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी, आसानी से आप इसको तैयार कर सकते हो, राइट। आगे चलते हैं, प्रेजेंट ऑफ द अर्थ। अब प्रेजेंट को देखते हैं and human impact on it, कि जो पृथ्वी है इसका प्रेजेंट और इसके ऊपर जो ह्यूमन इंपैक्ट हुआ है, प्रभाव हुआ है। इंपैक्ट का मतलब क्या हो गया, प्रभाव। वो क्या है, क्वेश्चन यही पूछ रहा है हमसे। ह्यूमन हैज क्रिएटेड डिजास्टर। अब डिजास्टर छोटा सा वर्ड है, कोई मुश्किल शब्द नहीं, आपने सुना होगा, नहीं सुना तो विनाश, विनाश को क्या कहते हैं, डिजास्टर कहते हैं। कि human has created disaster with nature. बिल्कुल ये कोई, अ, इसमें संदेह की बात नहीं है कि मनुष्य ने क्या किया है, इस प्रकृति के साथ में विनाश ही किया है। The the temperature of the earth is increasing day by day, और पृथ्वी का जो तापमान है वो डे बाय डे इंक्रीज हो रहा है। ऋतुएं, ऋतु जो है अभी तक वर्तमान में जो ऋतुएं हैं वो सब के सब अपना क्या उसकी टाइमिंग चेंज हो गई है। जब बरसात होनी होती बरसात नहीं होती, जब गर्मी होनी होती गर्मी नहीं होती, जब सर्दी होनी होती सर्दी नहीं होती। ऐ समय बरसात हो रही है, ऐ समय सर्दी हो रही है, तो ये किसका रिजल्ट है, है ना। जो आपने प्रकृति के साथ में किया है, अल्टीमेटली प्रकृति बदला तो लेती ही लेती है और लेना भी चाहिए, राइट। तो the temperature of the earth is increasing day by day, we can see. अब इसको हम अभी हम जैसे हम रह रहे हैं यहाँ, यहाँ हमको अब तो एहसास होने लगा खैर, क्योंकि अभी सर्दियाँ सर्दियों के समय पे नहीं है, आगे खिसक गई है। लेकिन ये जो टेम्परेचर बढ़ रहा है पृथ्वी का, अगर इसका, इसके इम्पैक्ट को, इसके प्रभाव को अगर आप देखना चाहते हो तो आप अंटार्कटिका जाइए। क्यों सर? इसलिए कि we can see this impact on Antarctica. हम अंटार्कटिका में इस इम्पैक्ट को देख सकते हैं। Ice on Antarctica is melting fast, कि वहाँ जो आइस है वो बहुत तेजी से पिघल रही है। क्यों पिघल रही? पहले तो इतनी तेजी से नहीं पिघल, पिघलती है फिर जम जाती है, फिर पिघलती है फिर जम जाती है, लेकिन अब वो लगातार पिघलती जा रही है। इसका मतलब प्रभाव हमको साफ दिख रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव आप देखना चाहते हो तो you can go to Antarctica. तो I think दो पॉइंट क्लियर हो गए। तीसरे पॉइंट पे थोड़ा सा हम आते हैं, तो तीसरा पॉइंट क्या कहता है, Antarctica, how Antarctica shows future of the earth, कि अंटार्कटिका पृथ्वी के फ्यूचर को कैसे शो करता है। तो we can see the future of the earth on Antarctica. हम अंटार्कटिका में फ्यूचर देख सकते हैं। देखो मैंने छोटे छोटे वाक्य लिखे हैं, ज़्यादा मुश्किल शब्द इसमें नहीं है, आराम से इसको तैयार कर सकते हो। It stores, अब जो अंटार्कटिका एक्चुअली वो संग्रहित है उसमें, स्टोर का मतलब संग्रहित है उसमें about 90% of the earth total ice.
इस पृथ्वी पे जितनी भी आइस है, जितनी भी बर्फ है, उसका 90% हिस्सा कौन स्टोर करता? अंटार्कटिका करता। सोचिए अगर वो पिघल गया तो, हाँ ना, if it melts लिखा है यहाँ पे, it it if it melts, अगर ये पिघल गया तो what is going to the, what what impact we are going to have, the world may sink, संसार डूब जाएगा। ठीक है, ये जो लेखिका है इसने बिल्कुल इस बात का एक अप्रीहेंशन यानी कि एक डर जाहिर किया है, right. We can directly see the impact of global warming here. हम यहाँ डायरेक्टली ग्लोबल वार्मिंग का क्या देख सकते हैं, इंपैक्ट देख सकते हैं। क्लियर? तो इस तरह से अंटार्कटिका किस प्रकार से पास्ट को बताता है, किस प्रकार से प्रेजेंट है ये रेलेवेंट है और किस प्रकार से फ्यूचर के लिए रेलेवेंट है, ये तीनों बातें आपकी इस प्रश्न में आ चुकी है। और तीन छोटे क्वेश्चन का कॉम्बिनेशन भी है ये। आपसे आपका एग्जामिनर कभी के लिए पूछ लेता है, छोटा क्वेश्चन पूछ लिया, बताओ अंटार्कटिका पास्ट को कैसे एक्सप्रेस करता है, बताइए अंटार्कटिका का वर्तमान में क्या इंपॉर्टेंस है या अंटार्कटिका फ्यूचर को कैसे इम्पैक्ट कर रहा है। तो छोटे छोटे तीन क्वेश्चंस भी है, राइट। तो मैं सोचता हूँ कि छोटी सी एक डिस्कशन में आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होगी, ओके। और देखिए मैंने कोई भी शब्द ऐसा नहीं लिया, एक आध शब्द जो है वो तो आना ही पड़ेगा, लेना ही पड़ेगा। बाकी ये क्वेश्चन आप इजी वे में क्या कर सकते हो, तैयार कर सकते हो। आइए दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। ये थोड़ा सा इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, हालाँकि देखो इंपॉर्टेंट अनइम्पॉर्टेंट कुछ नहीं होता है, जो पूछ लिया जाता है वही इंपॉर्टेंट होता है। तो आप क्या करो, इस क्वेश्चन को आप सबसे पहले क्वेश्चन नंबर एक को तैयार करना अच्छी तरह, उसके बाद में जब आपका समय बच जाए तो आप इसको सेकंड राउंड में देख सकते हो, राइट। क्वेश्चन क्या है कि संसार का जो भूगर्भ शास्त्र का जो इतिहास है अंटार्कटिका में दबा हुआ है, यानी the world's geological history is trapped in Antarctica. How is the study of this region useful to us? हालाँकि देखा जाए तो इस क्वेश्चन में पहले वाले क्वेश्चन का थोड़ा सा पार्ट है, राइट। इसलिए मैंने पहले कहा कि आप उस वाले क्वेश्चन को पकड़ के रखो, इसको हल्का सा बाद में जब आपका समय मिले तो you can see it. तो मैं फटाक से पढ़ देता हूं आपके लिए, ज्यादा मैं भी इसमें समय नहीं लगाऊंगा। The author says, अब आराम से पढ़ लेना, आपके ग्रुप में मैंने इसका नोट्स डाल दिए हैं, इसकी हिंदी सहित आपको पता है कि आपके ग्रुप में मैं आपको इस क्लास को आने से पहले इस क्लास के नोट्स, आपके जो क्लास नोट्स है आपके ग्रुप में डाल चुके होता हूँ, डाल देता हूँ मैं। मैं इसलिए क्यों डालता हूँ ऐसा, सो that मेरी क्लास करने होने से पहले आप उस पूरे क्वेश्चन को एक बार हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ लें। ऐसा क्यों? अरे ऐसा इसलिए, देखो क्या होता है कि रिवीजन एक इंपॉर्टेंट चीज होती है। आप कम पढ़ो लेकिन सटीक पढ़ो और उसको रिवाइज करके पढ़ो। स्टूडेंट बहुत कुछ पढ़ लेता है और स्ट्रांगली एक भी तैयार नहीं होता है। तो पहला रिवीजन जब आपको मैं आपके ग्रुप में डालता हूं तो आपको 10 मिनट या 15 मिनट लगेगी। यस, इतना ही होता है। मैं दो क्वेश्चन ज़्यादा आज तक ही नहीं डाला, दो ही क्वेश्चन डालता हूं मैं, ज़्यादा डालता भी नहीं हूं। तो उसको एक बार आप हिंदी और इंग्लिश को एक बार थोड़ा सा पढ़ लें।
पहली बार पढ़ लिया। आप पढ़ेंगे तो आपको उसमें समस्याएं भी आएगी, हो सकता है समझ में नहीं आए, लेकिन मैं नीचे हिंदी लिख, लिख रखी है तो ये मान के चलो एट्टी टू नाइन्टी परसेंट आप समझ जाएंगे। और मेरे मैं कितनी आसान लैंग्वेज यूज़ करता हूँ, है ना। मैं मतलब ये मान के चलो कि मैं ईजिएस्ट लैंग्वेज में आपका काम करता हूँ। Then second क्या करें आप, जब आप मेरी क्लास देखते हैं, वीडियो देखते हैं, तो आपको वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। फिर उसके बाद में आपको मैंने जो पीडीएफ दी है उस पीडीएफ में से अपनी जो मैंने आपको कहा था डेली रजिस्टर बनाना है, उसके अंदर उसको लिखेंगे तो आपका तीसरा रिवीजन हो गया, हो गया तीन रिवीजन। और तीन रिवीजन अगर आपके हो गए हैं तो वो आपका क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट क्या हो गया, तैयार हो गया। और फिर उसके बाद में उसको देखते रहें, जब भी आपको फुर्सत मिले उसको देखते रहें। तो ये टेक्निक्स होती है। आप कहते हो ना क्वेश्चन आंसर याद नहीं होते, बल्कि क्वेश्चन आंसर में आपके सबसे अच्छे मार्क्स आएंगे, ये मेरी गारंटी है, राइट। चलिए, तो the author says, author ये कहता है, राइटर ये कहती है that around 650 million years ago, कि लगभग 650 मिलियन साल पहले India and Antarctica were parts of the same super continent Gondwana. Super continent का मतलब क्या हो गया सर? जो कॉन्टिनेंट का मतलब महाद्वीप होता है, और बड़ा जो सबसे बड़ा महाद्वीप था जिसको हम सुपर कॉन्टिनेंट कहते हैं। तो लेखिका कहती है कि लगभग साढ़े छह सौ मिलियन ईयर्स पहले इंडिया जो है और अंटार्कटिका ये दोनों गोंडवाना सब उसके सुपर कॉन्टिनेंट के भाग थे। ये सही बात है। थिंग्स वर डिफरेंट then, उस समय चीज़ें बिल्कुल अलग थी, परिस्थितियां बिल्कुल अलग, अलग थी, क्लाइमेट बिल्कुल अलग था, है ना। And climate war was warmer. देखो आराम से छोटे छोटे वाक्य में लिखा हुआ है कि थिंग्स वर डिफरेंट then, उस समय चीज़ें बिल्कुल अलग थी। एंड क्लाइमेट जो हमारा जलवायु था थोड़ा सा वार्मर था, गर्म था। It had a great variety of flora and fauna. ये फ्लोरा एंड फोना का मतलब क्या होता है, इसको आप इसी में याद करेंगे। वनस्पति, विभिन्न प्रकार के जीव जंतु और वनस्पति को क्या कहते हैं, फ्लोरा एंड फोना कहते हैं, ठीक है। तो इसमें है कि उस समय गर्म था और यहाँ पे इस, इस, इस लैंड पे, इस सुपर कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट पे विभिन्न प्रकार के जीव जंतु और वनस्पतियां थी। और अराउंड 500 मिलियन, है ना, लगभग 500 साल मिलियन पहले गोंडवाना, सॉरी पाँच सौ, five hundred million years Gondwana thrive. Gondwana वैसा ही बना रहा, अनटच्ड रहा। But around the time when dinosaurs were wiped off, लेकिन उस समय के दौरान जब डायनासोर्स इस पृथ्वी से विलुप्त हो गए, उस समय तक And the age of mammals started. Mammals जानते हो आप लोग, थलचर, यस, उसकी जब, उसका जब एज स्टार्ट हुआ, उसका जब युग स्टार्ट हुआ, तो क्या हुआ? The land mass was forced to separate into countries. अब जो बड़ा सा जो टुकड़ा था वो धीरे धीरे क्या अलग होने लगा, ठीक है। लैंड मास का मतलब भूखंड, वो सब क्या होने, अलग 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 होने लगे। पहले एक थे, फिर धीरे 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 क्या हो, या आप जब आप जोलॉजिकल, जोलॉजी पढ़ेंगे तो उसमें आपको ये आएगा, राइट, तो उस पर अपन चर्चा नहीं करेंगे फिलहाल, बस इतना है कि पहले एक बड़ा हिस्सा था, फिर धीरे धीरे टूटता टूटता क्या हो गया, ये अलग हो गए, राइट। और किसके अंदर, टू सेपरेट इनटू कंट्रीज, आज ये जैसे देश बने वैसे शेपिंग द ग्लोब, ये आज का जो ग्लोब है, आज का जो ग्लोब है उसको शेप करते हुए, उसका आकार बनाते हुए उसी प्रकार का much as we know it today, लगभग इसने उसी प्रकार का ग्लोब बन गया था जैसा कि आज हम देखते हैं, right. Antarctica is the only place, Antarctica वो इकलौता स्थान है, वो एकमात्र स्थान है which has been untouched by the man, जो मनुष्य से अनटच्ड रहा है। It is still as it use to be millions of years. आप इस यूज टू की जगह वॉज भी लिख सकते हो। मैंने कहा कि ये वैसा ही है आज भी जैसा कि ये क्या था पहले था, आज भी क्या है अंटार्कटिका वैसा ही है, right. It has fossils and carbon records, ये अपने पहले भी आ चुका है कि इसमें आज भी क्या जीवाश्म है, कार्बन रिकॉर्ड्स हैं। That are around half million old, वो हाफ मिलियन ईयर्स ओल्ड लगा देना यहाँ पे, पिछली वाली में भी गलती हो गई थी, जो लगभग half years, half million years old है। We can understand the past of the earth by these fossils, और इन जीवाश्म से हम क्या कर सकते हैं, पृथ्वी के पास्ट को समझ सकते हैं। क्लियर, ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं है। तो देखो इस चैप्टर में, इसमें हमने दो क्वेश्चन करे और आपको लगभग लगभग दो क्वेश्चन अगर आप सही ढंग से कर लेते हैं तो इस चैप्टर की पकड़ आप में हो गई। यस, अब आप इसको आराम से याद करें, तैयार करें, रटें कम और आप थोड़ा सा उसको समझ के क्या करें, लर्न करें। छोटे छोटे सेंटेंसेस आते हैं मेरे, यस, मेरे नोट्स जो Aakash Kumar नोट्स, उसमें बहुत छोटे छोटे सेंटेंस लिखता हूँ, राइट। मैं स्कूल बहुत कम पढ़ाता हूँ, बस एक ही एक क्लास, मेरी प्रोफेशन में स्कूल नहीं है, लेकिन मैं शौक से स्कूल पढ़ाता हूँ। तो मैं इसलिए पढ़ाता हूँ कि सो that आप अंग्रेजी के डर को क्या कर सको, मैं ख़त्म कर सकूँ। मैं कंपटीशन पढ़ाता हूँ तो बच्चा डर के बैठता है सामने, तो ऐसा लगता है कि यार स्कूल से आया तो उसको डर तो है ही। थोड़ा सा अगर अंग्रेजी के प्रति डर कम हो जाए तो आप आगे कॉम्पिटिशन में क्या करेंगे, अच्छा परफॉर्म करेंगे, राइट। तो मिलते हैं अगली क्लास के अंदर, आराम से देखिए। फिर भी कोई दिक्कत अगर आपको आती है, कोई लाइन समझ में नहीं आती, कोई वर्ड मिस्टेकनली गलत लिखने में आ जाए, वो भी आप मेरे को बता दिया करो, क्योंकि देखो ह्यूमन है, टू एर is human, गलतियां किसी से हो सकती है, राइट। चलिए, थैंक यू वेरी मच और मिलते हैं अगली क्लास के अंदर। जय हिंद, जय भारत।